उदैपुर के नाना पताप रेलवे स्टेशन के पास खेमपुरा और भोईवाडे के बीच रेलवे फाटक पर प्रती दिन जाम लगा रहता है रेलवे फाटक शनिवा शाम एक वाहन ध्वारा तोड़ दी गई फाटक तूटने का कारण वाहन मालिक की गलती न होकर इस फाटक की गेट मेन की है जो प्रती दिन इसे खोलता और बंद करता है आपको बता दें कि इस फाटक पर रोजाना शाम को जाम लग जाता है ट्रेन के गुजरने के बाद जब लोग इस फाटक से निकलते हैं तो यहाँ जाम की इस्तिती बन जाती है और उस जाम से परिशान होकर गेट मेन इस फाटक को बंद कर देता है जिससे लोग बीच पट्री पर ही अपनी गाड़ी लेकर खड़े रहते हैं गेट मेन के द्वारा लोगों की जान खत्रे में डाली जा रही है यह सिर्फ एक दिन की बात नहीं अपितू रोज शाम को गेट मेन द्वारा यही किया जाता है लेकिन शनिवा शाम तो यह फाटक भी टूड गई